मेवाड़ क्षेत्र के सुप्रसिद्ध धाम व आस्था का केंद्र श्री कोटड़ी श्याम जल झूलनी महोत्सव कार्यक्रम के दौरान विशाल छप्पन भोग का आयोजन को लेकर आज भट्टी का मुहूर्त किया गया। चार भुजा ट्रस्ट के अध्यक्ष सुदर्शन गाडोदिया ने बताया कि श्री कोटड़ी श्याम जल झूलनी महोत्सव के तहत पहली बार विशाल छप्पन भोग का आयोजन तेईस सितंबर को राधाष्टमी के उपलक्ष्य में किया जाएगा। यह छप्पन भोग भगवान कोटड़ी चारभुजा नाथ ने अपने भक्तों के लिए बनाया। कोटड़ी श्याम के भक्तों के द्वारा छप्पन भोग में अपना सहयोग दिया, जिसमें छप्पन भोग बनाने को लेकर रविवार दोपहर सवा एक बजे भट्टी का मुहूर्त नरसिंह द्वारा कोटड़ी के महंत के सनातन दास द्वारा किया गया। पंडित विष्णु शर्मा ने मंत्रोच्चार कर पूजा पाठ करवाई। छप्पन भोग की तैयारी रविवार से शुरू की गई। तेईस सितंबर शनिवार को दोपहर सवा बारह बजे छप्पन भोग दर्शन के लिए सजाया जाएगा। वहीं किसी दिन प्रातः सवा नौ बजे से भक्ति संध्या का आयोजन होगा तथा 24 सितंबर रविवार को मध्यरात्रि एक बजे से प्रसादी का वितरण किया जाएगा। विशाल छप्पन भोग में पाँच सौ इक्यावन किलो शक्कर के छप्पन भोग तैयार किए जाएंगे। भट्टी मुहूर्त के दौरान मंदिर ट्रस्ट अध्यक्ष गाडोदिया सहित राजू लोढ़ा, ओम पालीवाल, नवनीत शेट्टी, दौलत राम अजमेरा भीलवाड़ा, श्याम सुंदर शर्मा, श्यामलाल पराशर, बबलू पोखरना, बनवारी शर्मा, भैरू चौधरी, दिनेश पारिक, सावरमल वैष्णव, राजू सिंह रावना सहित अन्य कई भक्तगण मौजूद रहे।